असलावलेकुम आज हम बना रहे हैं चिकन नान चाप अगर आपको हमाई रेसिपी पसन आए तो इसे सब्सक्राइब जरूर कीजिए और बैल आकन को क्लिक कना ना भूले जिससे आपको हमाई नई रेसिपी की नोटिफिकेशन मिल जाएगी इसके लिए पहले हम नान चाप की से पका लेना है कि देखिए सॉफ्ट और ट्रांस्परेंट हो गया है कांदा अब इसमें हमने दो टमाटर को चौप करके दाल लिया है अच्छी तरह से से मिक्स कर लेंगे हाफ टीस्पिन कश्मीरी लाल मिर्च वन फूट टीस्पिन हल्दी हाफ टीस्पिन चिकन तंदूरी मसाला लेंगे चार लसन और पाच्छे हरी मिर्च का पेस्ट बना लिया हमने अच्छी तरह से से दाल लेंगे मिक्स कर लेंगे चिकन को हमने 150 ग्राम्स हमने बोल्लेस चिकन लिया है इसे हमने बड़े बड़े बाइट साइस पीसीज में काट लिया है अच्छी तरह से से दाल के मिक्स कर लेंगे गलने के अबाद हाफ टीस्पिन गरम मसाला दाल लेंगे इसीना नमक दाल लेंगे अच्छी तरह से से मि कि एसे अच्छी तरह मिक्स कर लेए है में इसे तंडा štr Ci लेए हुल टीन ओल से लिलगी है नान चाप के लिए हमारे नान मिलता है अलग से चोटे नान कहते हैं इसे हम बीच में से काट लेंगे अब इसके अंदर हम आलू और चिकन का मसाले को मिक्स स्टफिंग कर लेना है अची तरह से भरके स्टफिंग करना है हमें उपर से हम कवर कर लेंगे इसे नान से तवे को गरम कर लेना है इसके पर हम यह नान को रख लेंगे मेल्टिट बटर लेके हम उपर से इसे प्रश कर लेना है लो फ्लेम पर हम इसे पकने देंगे पांच मिनिट के लिए पांच मिनिट के बाद आप इसे फिलिप कर लेंगे फिर से पांच मीट के बाद आप इसे फलिप कर लें flexibility आप लांचभ तयार है इसे बीच में से काट लें आप चार पीसे या दो पीस में काट सकते हैं। आप इसे नेव्बू के चैज़ब में सफ कीजिए अगर आपका हमयी रेसीपी पसधनाए तो इसे Like कीजिए।